तो हेलो एंड welcome again दोस्तों। लिटरली भाई साहब एनिमल मूवी के लिए अब एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ गई है। तो इसका सॉन्ग रिलीज हुआ है भाई साहब, तुम अंदाज़ा लगा लो कि मूवी में कितना कुछ और भी ज़्यादा मिलने वाला है, वो भी अनफिल्टर्ड। देखो बॉलीवुड सिनेमा की आदत है और हमेशा से यही आदत है कि कुछ बोल्ड सीन्स हो गए या फिर कुछ भी ब्लडी सीन्स हो गए फिल्टर करके दिखाते हैं, लेकिन भाई साहब एनिमल मूवी में जो चीज़ जैसी है वैसी की वैसी ही हमें सामने रखी जा रही है, वैसी की वैसे ही जनता को परोस कर दिखाया जाएगा। It means ये कि रॉ मटेरियल सेम रखा जा रहा है, इसमें कोई फिल्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यही चीज़ संदीप रेड्डी वांगा ये डायरेक्टर को और भी ज़्यादा खूबी इसकी बढ़ाता है, क्योंकि इस बंदे की करियर की ये थर्ड मूवी है और ये थर्ड मूवी इतनी ज़बरदस्त होने वाली है यहाँ से, क्योंकि सामने हमें उसका काम देखने को मिल रहा है ना। जब हमने टीजर देखा था भाई साहब, टीजर ने जो आग लगाई है, उसके बाद जब आज का ये सॉन्ग आया है मज़ा आ गया। ऐसा गजब का डायरेक्शन, उसके बाद हर एक करेक्टर को ऐसे निचोड़ लेना, भाई साहब संदीप रेड्डी वांगा ने ये काम किया है। यार जिसने भी इस मूवी का टाइटल एनिमल दिया है ना, बाय गॉड ऑसम दिया है, क्योंकि क्योंकि ये एनिमल दिख रहा है यार, सिर्फ मूवी टीजर ही नहीं बल्कि songs में भी डेयरिंग देखने को मिल रही है। ये जो बोल्ड सीन्स, ये जो खुल्लम खुल्ला चल रहा है ना, इससे अंदाज़ा लगाना बड़ा आसान हो रहा है कि मूवी में हमें किस लेवल का कंटेंट देखने को मिलने वाला है। ऊपर से Ranbir Kapoor, ये बंदा एक्टिंग का बादशाह है यार, सुपर वर्सिटाइल एक्टर, ये कसम से अपने रोल को खा जा रहा है। एक सीरियसनेस, एक टिपिकल अमीर बच्चा जिसे लिमिट नहीं सिखाई गई है, जिसने कॉम्प्रोमाइजेबल ज़िंदगी जी ही नहीं है, भाई साहब वो बंदा या तो बेस्ट बनता है या तो as the name of this title this movie जानवर बनता है, मीन्स एनिमल बनता है। और यस, आज के इस सॉन्ग को देखकर अब सीधा कंफर्म ये हो रहा है कि Ranbir Kapoor का वो टीजर में गैंगस्टर वाला जो एनिमल वाला लुक था, मेजॉरिटी ऑफ योगदान इस बंदे की लव स्टोरी होने वाली है, मतलब लव स्टोरी का पार्ट भी इसमें भागीदार होने वाला है, जो ये एनिमल बनने वाला है और जो हम टीजर में देख चुके हैं। बाप बेटी की अनबन तो Ranbir Kapoor को एनिमल बनाएगी ही बनाएगी, जो हमें टीजर में भी देखने को मिला Ranbir Kapoor कैसे हिट करते हैं उसे थप्पड़ पे थप्पड़, तो यस ये भी कंट्रीब्यूशन रहेगा। उसके बाद ये लव स्टोरी का पंगा भी कंट्रीब्यूशन रहने वाला है, क्योंकि इस चीज़ का जो फ्लैशबैक अगर देखें कबीर सिंह में, कबीर सिंह में क्या था, संदीप रेड्डी वांगा ने ज़बरदस्त तरीके से दिखाया था कि प्रीति की याद में अपना कबीर बंदा मतलब शाहिद कपूर कैसे पागल हो गया था, और वही चीज़ यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। वो शाहिद कपूर वाला पागलपन अब Ranbir Kapoor के ऊपर हमें देखने को मिलने वाला है एनिमल मूवी में। ऐसा मैं अगेन कह रहा हूँ, this is the content यार, कसम से कह रहा हूँ, मज़ा आ जाएगा। दुख वहाँ हो रहा है कि यार ये मूवी हज़ार करोड़ कंप्लीट नहीं कर पाएगी, कवर अप नहीं कर पाएगी। इस ज़बरदस्त एक्शन, ब्लडीनेस, रस्टीनेस, टॉक्सिसिटी बड़े कंटेंट को उतना फुटेज नहीं मिल पाएगा। नॉर्थ बेल्ट में, हिंदी बेल्ट में खा जाएगा सबको, लिख के ले लो, लेकिन साउथ बेल्ट में नहीं मिलेगा फुटेज, ओवरसीज से भी उतना फुटेज नहीं मिल पाएगा। हाँ नॉर्थ बेल्ट में मैं सही कह रहा हूँ, हिंदी बेल्ट में ये किसी की चलने नहीं देगा। इस बीच कोई आ गया ना सबको फाड़ के रख देगा। इवन टाइगर थ्री के लिए भी बहुत ज़्यादा कंपटीशन पड़ जाएगा एनिमल के सामने खड़े हो पाने में। दूसरा, जब डंकी और सालार आएंगे ना, यहाँ पर भी बहुत मुश्किल से एनिमल के शोज ये ले पाएंगे ये दोनों मूवी, क्योंकि ये जो कंटेंट निकाल के लाने वाला है ना संदीप रेड्डी वांगा, मेरे को अभी भी वो एक लाइन याद है जब इसने किसी इंटरव्यू में कहा था कि एक्शन मासी मूवी क्या होती है इंडियन सिनेमा को, मैं उसके बॉलीवुड की सिनेमा को उसकी औकात बता दूंगा। और बाय गॉड ये बंदा वो औकात बताते नज़र आ रहा है। बाय गॉड ये डायरेक्टर इसके दिमाग में चल क्या रहा है, कबीर सिंह जैसी ब्लॉकबस्टर मूवी दी, ठीक है, ऐसा कंटेंट हमने, ऐसा मतलब बोल्डनेस या रॉ मटेरियल कह सकते हैं, अनफिल्टर्ड, वो कभी हमने इमेजिन नहीं करा था और वहाँ हमें देखने को मिला है। सेम चीज़ हमें एनिमल मूवी में देखने को मिलने वाली है, अनफिल्टर्ड, मतलब सीधा सीधा जैसा हमारी डेली रूटीन लाइफ में चलता है वही चीज़ हमें सामने परोस कर रखी जाएगी और इसी वजह से मूवी आगे भी निकलती जाएगी। मिर्ज़ापुर का इतना ज़्यादा हिट होने का मतलब क्या था या रीज़न क्या था? सेम चीज़ की जो भी हमारे सामने जैसा चल रहा है डायरेक्टर ने वैसा का वैसा ही सामने रखा, कोई भी फिल्टर की ज़रूरत नहीं पड़ी, जो चीज़ गाली गलौज जो भी है सीधे सामने रखा है, क्योंकि यार भाई साहब इस इसका ट्रेंड चल रहा है और यही सब चीज़ें हमें देखने को भी मिल रही हैं और यही चीज़ें अगर हम सामने रखी जाएंगी अच्छी तरीके से तो यस वो हिट होनी ही होनी है और वही चीज़ एनिमल मूवी में देखने को मिलने वाला है। तो मैं एक्साइटेड हूँ कि यार ट्रेलर में अब और क्या देखने को मिलने वाला है। ट्रेलर में तो और भी मज़ा आने वाला है, क्योंकि टीजर में ही जब आग फाड़ दी, टीजर में ही जब इतना धमाका कर दिया तो ट्रेलर में और भी ज़्यादा मिलने वाला है। उसके बाद मूवी में तो ज़बरदस्त मिलेगा ही मिलेगा, तो वेट करते हैं मूवी और ट्रेलर के लिए। मैं अपना बताऊं, मैं ट्रेलर के लिए बहुत एक्साइटेड हूं, मूवी के लिए तो मैं डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूं। आप लोग कितने एक्साइटेड हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना, अपना एक्साइटमेंट ज़रूर दिखा के जाना, क्योंकि ये कमेंट बॉक्स है भाई तुम्हारे हाथ में है, जो भी है लिख दो। अगर आप भी इस मूवी के फ़ैन हो रहे हो, इसकी स्क्रीन प्ले के, इसके डायरेक्शन के फ़ैन हो रहे हो, तो जो भी है लिख दो। उसके बाद ये भी बताना कि ये मूवी आपके हिसाब से कितनी कमाई कर सकती है। मेरे हिसाब से 700 करोड़ 600 करोड़ के आसपास ये टच करके रहेगी। तो जो भी आपकी राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।